Hello friends, welcome back again. और देखिए दोस्तों, Service Plus पोर्टल की यहाँ पे हमें एक अपडेट देखने को मिली है। अभी देखिए यहाँ पे जब हम registration करते हैं अपना, तो यहाँ पे जो registration का प्रोसेस है वो कम्प्लीटली चेंज हो चुका है, यानी उसका इंटरफेस यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो कैसे अगर आप बिहार स्टेट के अंदर कोई भी Certificate के लिए आप ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, like income certificate, residence certificate, caste certificate या और अदर Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, तो कैसे आपको अपना login id और password क्रिएट करना है, उससे जुड़ी हुई सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल या कंप्यूटर के ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर के अंदर सर्च करना है आपको RTPS। सर्च करने के बाद देखिए जो पहला लिंक आता है उस पर हमें क्लिक कर लेना है, जो कि रहेगा हमारा service online dot Bihar dot G O V dot in. तो इस लिंक पे क्लिक करने के बाद हम देखिए service online dot Bihar dot G O V dot in की वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब देखिए दोस्तों, इससे पहले क्या होता था, आपको यहाँ पर registration करने के लिए नागरिक अनुभाग के अंदर जाना होता है, जहाँ पे आपको खुद का पंजीकरण के उसमें क्लिक करके registration करना होता है। लेकिन अब हमें यहाँ पे जाना होगा login के ऑप्शन पे। login के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे, हमारे सामने इंस्ट्रक्शन शो करेंगी। इसमें पहली इंस्ट्रक्शन रहेगी हमें लेटेस्ट मोजिला फायरफॉक्स का यूज करना है, साथ में पॉपअप ब्लॉकर हमें ऑन कर देना है। एवरी डे अगर हम किसी वेबसाइट का यूज करते हैं तो अपनी हिस्ट्री क्लीन करनी है हमें अपने ब्राउज़र की, चाहे मोजिला फायरफॉक्स हो या आपका यहाँ पे क्रोम हो। साथ में किसी एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करते वक्त आपको अपना नेम या किसी का भी नेम हिंदी में भी फिल करना होगा कुछ इन्फॉर्मेशन, तो आपको यहाँ पे टूल की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप कुछ टाइप करेंगे और स्पेस देंगे, आपका नाम हिंदी में भी फिल हो जाएगा। साथ में यहाँ पे फोर्थ स्टेप आपको बताया गया है, आवेदक को फॉर्म फिल करने के बाद कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आपको जो आपका डॉक्यूमेंट है फाइनल सबमिट हो जाने के बाद जब आपको बन के रेडी हो जाएगा, वो आपकी कुछ माध्यम के थ्रू आपके पास हो जाएगा। जैसे आपको ईमेल के थ्रू आपको सेंड किया जाएगा, मोबाइल नंबर पे एसएमएस के थ्रू सेंड किया जाएगा। आप इसको ऑनलाइन ही Download कर सकते हैं। तो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन रीड करने के बाद अब हमें login के लिए आगे बढ़े के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही देखिए हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जो कि रहेगा हमारा Meri Pehchaan single sign in service का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इससे पहले आपका जो मेथड था registration करने के बाद login करने का मेथड, वो डिफरेंट मेथड था। अब जो मेथड यहाँ पे चेंज हो चुका है, अब कैसे आपको registration करना है, कैसे आपको login करना है, उसके बारे में बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको देखिए यहाँ पे Meri Pehchaan single sign in user के ऑप्शन में आपको अपनी User Id और Password क्रिएट करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको नीचे ऑप्शन मिल जाएगा new user sign up for Meri Pehchan। इस ऑप्शन पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे, जहाँ पे हमें अपनी कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना वर्किंग मोबाइल नंबर फिल करना है और फिर जनरेट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर पर एक आपका ओटीपी सेंड किया जाएगा, जिसको आपको एंटर ओटीपी के ऑप्शन में फिल करना है और फिर ओटीपी को वेरीफाई कर लेना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद अब हमें अपने यहाँ पे फर्स्ट नेम डालना है, जिसके नाम से आप registration कर रहे हैं उसका नाम आपको यहाँ पे फिल करना है। तो यहाँ पे registration में अपना फर्स्ट नेम मैं फिल कर देता हूँ।
लास्ट नेम फिल करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल कर लेनी है। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको जेंडर सेलेक्ट कर लेना है अपना। इसके बाद आपको होता है सजेस्टेड आईडी। अब देखिए आप यहाँ पे जन परिचय डॉट जी डॉट इन जो आपकी यहाँ पे एक आईडी क्रिएट होगी, यानी यहाँ पे एक यूज़र नेम क्रिएट होगा, तो आपको एक यूनिक यूज़र नेम अपना रखना है। तो यहाँ पे मैं अपना एक यूज़र नेम रख लेता हूँ और बाद में जो हमारी आईडी यहाँ पे क्रिएट होगी वो एट द रेट जन परिचय डॉट जी डॉट इन हमारा उसमें ऐड हो जाएगा। इस सेम तरीके से एक जीमेल तरह का आपको या Passward या ईमेल आईडी रहेगी। तो यहाँ पे आप अपना एक यूज़र नेम आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। यूज़र नेम मैंने यहाँ पे डाल दिया है अपना। इसके बाद मुझे अपना Passward सेलेक्ट करना है। इसके बाद मुझे कंफर्म करना है अपना Passward. इसके बाद हमें टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, I agree के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और फिर वेरीफाई के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जन परिचय Meri Pehchaan सर्विस के पोर्टल पे हमारा साइन इन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब हमें यहाँ पे कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पे जाएंगे, जहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, प्रोसीड विद के वाई सी और स्किप टू डैशबोर्ड। यानी स्किप टू डैशबोर्ड के ऑप्शन क्लिक करके आप डैशबोर्ड पर सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ पे अपनी के वाई सी भी कंप्लीट कर सकते हैं, जो आप बाद में भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे प्रोसीड विद के वाई सी ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे आधार का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको अपना आधार कार्ड की ट्वेल्व डिजिट यहाँ पे फिल कर लेनी है और फिर वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर जो आधार से रजिस्टर है उस पर एक ओ टी पी जाएगा। ओ टी पी फिल करने के बाद आप अपना यहाँ के वाई सी कंप्लीट कर सकते हैं। इस तो यहाँ पे मैं अपना स्किप टू डैशबोर्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। इसको मैं बाद में कंप्लीट कर लूँगा के वाई सी को। क्लिक करने के बाद देखिए हम डैशबोर्ड पे आ जाएंगे, जो कि रहेगी Meri Pahchan का यहाँ पे डैशबोर्ड रहेगा। और यहाँ पे देखिए आपको जो एप्लीकेशन अभी यहाँ पे करंटली ऑन बोर्ड आपको शो कर रही है, ये एप्लीकेशन आप यूज कर सकते हैं अभी इस पोर्टल से। तो ये जो पोर्टल है हमारा, इसमें ऑल स्टेट की जितनी भी डिस्ट्रिक्ट वाइज सब आपकी सर्विस है, सब कुछ आपको इसी पोर्टल के अंदर मिलेगी। इसीलिए इसका नाम रखा गया है सिंगल साइन इन सर्विस, यानी एक ही पोर्टल से आप पूरे ऑल इंडिया किसी भी सर्विस के लिए इसी वेबसाइट से आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यानी ये क्या है, पोर्टल आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा उस स्टेट की, उस डिस्ट्रिक्ट की वेबसाइट पे, जिस वेबसाइट से आप ऑनलाइन उस सर्विस के लिए वहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे registration करने के बाद डायरेक्ट लॉगिन हो गया हूँ मैं यहाँ पे। अब मैं यहाँ पे जल्दी से पहले यहाँ पे लॉग आउट हो जाता हूँ। लॉग आउट होने के बाद देखिए हम लॉगिन पेज पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे आपको लॉगिन कैसे करना है, तो यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं हमें, यूज़र नेम, मोबाइल और अदर। यूज़र नेम में एंटर यूज़र नेम का ऑप्शन, जो मैंने आपको यूज़र नेम अभी क्रिएट करने को बताया था, वो एंटर यूज़र नेम आपका सिर्फ यूज़र नेम आपको फिल करना है। जो आपने अपना Passward फिल किया है वो आपको यहाँ पे रख देना है, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करना है और साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे, O T P on email, O T P on mobile और यहाँ पे बैकअप कोड्स। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ अभी ओ टी पी ऑन मोबाइल का ऑप्शन शो कर रहा है। इस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए हमारे रजिस्टर मोबाइल नंबर, जो हमने अभी registration के टाइम अपना मोबाइल नंबर फिल किया था, उस पर एक ओ टी पी जाएगा, जिसको आपको ओ टी पी के ऑप्शन में फिल कर लेना है। और फिर don't ask me again on device इस ऑप्शन में हमें क्लिक कर लेना है और फिर साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए साइन इन करने के बाद मैं डैशबोर्ड पे दोबारा आ चुका हूँ। अब मैं यहाँ पे दोबारा से यहाँ पे लॉग आउट हो जाता हूँ।
इसके बाद मैं आपको सेकंड तरीका बताता हूँ कि कैसे आप सेकंड तरीके से आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं जो कि है हमारा मोबाइल। इस ऑप्शन पे हमें क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ही सबसे पहले एंटर करना है यहाँ पे हमें अपने मोबाइल नंबर। इसके बाद बाद में Password फिल करना है, यानी मोबाइल नंबर आपको वही फिल करना है जो आपका registration टाइम पे आपने सिलेक्ट किया था। इसके बाद देखिए हमें सेकंड ऑप्शन मिलता है यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, फर्स्ट ऑप्शन को हमें स्किप कर देना है और साइन इन के ऑप्शन में क्लिक करके साइन इन कर लेना है। अदरवाइज आप अपना Password भूल गए हैं तो आपको सिर्फ यहाँ पे एंटर करना है मोबाइल नंबर और यहाँ पे देखिए पहला ऑप्शन मिलता है आपको यहाँ पे Password लेस ऑथेंटिकेशन, इस ऑप्शन को हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद देखिए हमें टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा जिसको हमें एंटर ओटीपी के ऑप्शन में फिल करने के बाद डोंट आस्क मी अगेन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद साइन इन कर लेना है। तो सेकंड तरीके से आप इस तरीके से मोबाइल के नंबर के थ्रू भी आप यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। बात करें थर्ड ऑप्शन जो कि है अदर्स, इसमें देखिए आपको कई ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि है आपका ईमेल का ऑप्शन, आधार का ऑप्शन, सर्विस आईडी का ऑप्शन, पैन का ऑप्शन और ड्राइविंग लाइसेंस। तो यहाँ पे देखिए अगर आपने registration टाइम वक्त करते वक्त ये ऑप्शन फिल किए हैं तो आप इन ऑप्शन से भी यहाँ पे यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे ईमेल अगर ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपको एंटर करनी है अपनी ईमेल आईडी, Password फिल करना है और सेम तरीके से आप यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करके साइन इन करके आप साइन इन कर सकते हैं। अदरवाइज आप यहाँ पे अगर Password भूल गए हैं तो आप ऑथेंटिकेशन लेस ऑथेंटिकेशन Passward के ऑप्शन पर क्लिक करके साइन इन कर सकते हैं, जिससे आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा और उसको एंटर ओटीपी के ऑप्शन फिल करके आप साइन इन कर सकते हैं। अभी ये जो अदर ऑप्शन है वो मैंने यहाँ पे कोई ईमेल आईडी registration करते वक्त यहाँ पे फिल नहीं की थी क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं था, उसको मैं अपने अंदर प्रोफाइल के अंदर ऐड करूँगा। कैसे ऐड करूँगा वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जल्दी से मैं यहाँ पे मोबाइल का ऑप्शन सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करता हूँ, Password एंटर करता हूँ, टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करता हूँ और साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद देखिए हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा जिसको हमें एंटर ओटीपी के ऑप्शन में यहाँ पे फिल कर लेना है। और इसके बाद मैं don't ask me again on this device इस ऑप्शन को क्लिक कर लेता हूँ और फिर साइन इन के ऑप्शन क्लिक करके साइन इन कर लेता हूँ। देखिए साइन इन करने के बाद मैं डैशबोर्ड पे आ चुका हूँ जहाँ से हम कोई भी सर्विसेज के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों राइट साइड में टॉप पे देखिए आपको ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे मेरे जो प्रोफाइल का नेम है वो शो करेगा। इस पर क्लिक करने के बाद हमें जाना है सेटिंग के ऑप्शन में। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद अब देखिए हमारे सामने यहाँ पे अकाउंट सेटिंग की यहाँ पे इन्फॉर्मेशन शो करेगी। तो यहाँ पे देखिए राइट टॉप में हमारी जो User Id है वो शो करेगा। साथ में सेटिंग के अंदर देखिए आपको अलर्ट नोटिफिकेशन यहाँ पे हमारा ऑन रहेगा। साथ में अपडेट Password के ऑप्शन पे क्लिक करके हम यहाँ पे Password को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अपना अकाउंट हमारा एक्टिव है, इसको डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। साथ में राइट साइड में देखिए आपको ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले मिलेंगे आपको बैकअप कोड, तो यहाँ पे ऑफ है हमें, तो ये ऑन करके हम यहाँ पे बैकअप कोड अपने चेक कर सकते हैं।
और इन बैकअप कोड को आप जनरेट भी कर सकते हैं दोबारा से और डाउनलोड भी कर सकते हैं। और इन बैकअप कोड का यूज आप लॉगिन टाइम पे कर सकते हैं। अगर आप अपना Passward भूल गए हैं या फिर आपका मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी भी खो गए हैं, तब आप इन बैकअप कोड का यूज करके आप अपना लॉगिन कर सकते हैं इस वेबसाइट के अंदर, इस पोर्टल पे। तो यहाँ पे देखिए बैकअप कोड को आप यहाँ पे आप कहीं नोट डाउन कर लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए। साथ में देखिए ऑप्शन मिलता है यहाँ पे मल्टी फैक्टर। मल्टी फैक्टर के थ्रू भी आप लॉगिन कर सकते हैं। इस ऑप्शन को मैं बाद में एक्सप्लेन करूँगा। तो चलिए अब चलते हैं हम प्रोफाइल के सेक्शन में। प्रोफाइल के सेक्शन में आ जाने के बाद आपको यहाँ पे आपकी प्रोफाइल शो करेगी। इसमें आपका नेम रहेगा, जेंडर रहेगा, डेट ऑफ बर्थ रहेगी। अब यहाँ पे आप फादर्स नेम और एड्रेस अपना ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए देखिए हमें क्लिक करना होगा एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन में। एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा। इसमें आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ओटीपी को आपको एंटर ओटीपी के ऑप्शन में फिल करना है और सबमिट करके आप यहाँ पे अपनी प्रोफाइल को एडिट कर सकते हैं। इसमें आप अपना यहाँ पे फादर्स का नेम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, एड्रेस यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। साथ में देखिए राइट साइड में ऑप्शन मिलेगा आपको वेरिफिकेशन डिटेल। वेरिफिकेशन डिटेल में आपका प्राइमरी मोबाइल नंबर यहाँ पे शो करेगा, जो कि आपका registration टाइम पे आपने फिल किया था। अब यहाँ पे आप सेकेंडरी मोबाइल नंबर ऐड कर सकते हैं और अपना ईमेल आईडी ऐड कर सकते हैं, आधार कार्ड नंबर ऐड कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस ऐड कर सकते हैं, अपना यहाँ पे आधार पैन कार्ड भी यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी आप ऐड करना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। आप चाहे यहाँ पे ईमेल प्राइमरी ऐड कर सकते हैं, सेकेंडरी ईमेल यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सेम तरीके से आप सेकेंडरी मोबाइल नंबर भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद आपको सिंपल अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अपडेट के ऑप्शन क्लिक करने के बाद आपकी जो प्रोफाइल है वो अपडेट हो जाएगी। अब देखिए साथ में ऑप्शन मिलता है अकाउंट एक्टिविटी। अकाउंट एक्टिविटी के अंदर आपको यहाँ पे शो करेगा कि आपका जो अकाउंट है वो कहाँ कहाँ पे किस टाइम पे किस ब्राउज़र के अंदर लॉगिन हुआ है, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो आप इन्फॉर्मेशन यहाँ पे अकाउंट एक्टिविटी के अंदर चेक कर सकते हैं। अकाउंट सेटिंग और प्रोफाइल को अपडेट करने के बाद अब चलिए हम यहाँ पे डैशबोर्ड पे आ जाते हैं। डैशबोर्ड पे आ जाने के बाद अब देखिए आप ऑल इंडिया के अंदर किसी भी स्टेट किसी भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जाके आप उसके अंदर जो भी गवर्नमेंट की सर्विस है उसको ऑनलाइन ही यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे Bihar के अंदर कैसे आपको income certificate, domicile certificate online apply करना है, इसके लिए देखिए सर्च ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे सर्च करना है सर्विस। सर्विस सर्च करने के बाद देखिए आपको यहाँ पे शो कर जाएगा bihar service plus. इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही जैसे यहाँ पे आपको एक्सेस नाउ का ऑप्शन मिलेगा, एक्सेस नाउ के ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो देखिए आपको ये Service Plus के डैशबोर्ड पे यहाँ पे रिडायरेक्ट कर देगा। यहाँ से आप सेम तरीके से जैसे आप पहले अप्लाई करते थे अपना online income certificate, residence certificate, आए जो भी आप जाती जो भी ऑनलाइन सर्विस अप्लाई करते थे अपने Service Plus वेबसाइट से, आप सेम तरीके से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बस सिर्फ यहाँ पे अभी जो चेंज हुआ है वो इंटरफेस लॉगिन registration का इंटरफेस चेंज हुआ है। अब आपको मैंने बता दिया कि कैसे आपको यहाँ पे registration करना है और कैसे अपनी login id क्रिएट करनी है, सब कुछ जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दे दी है। तो I hope दोस्तों आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को शेयर करना ना भूलिए। Thank you.